हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे किचन में। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एकदम चटपटी क्रिस्पी कुरकुरी Snacks की recipe और इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे बनाने के लिए आपको लहसुन प्याज की ज़रूरत नहीं है, तो जो लोग लहसुन प्याज नहीं खाते वो इस recipe को ट्राई कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात कि इसे हम बनाएँगे बचे हुए चावल के साथ। अगर हम दोपहर में चावल बनाते हैं और वो बच जाता है तो उसे हमें फेंकना नहीं है, आप इस तरह से recipe बना सकते हैं। तो चलिए recipe को देख लेते हैं। recipe और वीडियो अच्छी लगे ना तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। तो सबसे पहले हमें चने की दाल और चावल को चार से पाँच घंटे के लिए अच्छी तरह से फुला लेना है। यहाँ मैंने दो चम्मच चने की दाल और दो चम्मच चावल का यूज किया है इस नाश्ते को बनाने के लिए। अगर आप नाश्ता ज़्यादा क्वांटिटी में बढ़ाना चाहते हैं तो ये जो चने की दाल और चावल है उसकी मात्रा आप बढ़ा सकते हैं। अब हम क्या करेंगे कि इसे डाल देंगे एक मिक्सी की जार में और थोड़ा सा डालेंगे हम इसमें अदरक का टुकड़ा और दो से तीन डालेंगे हम हरी मिर्च। जितना तीखा आप खाते हो उतना मिर्च आप ले सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे 10 से 15 काली मिर्च के दाने, जिससे कि इस नाश्ते का टेस्ट एकदम चटपटा आएगा। और थोड़ा सा इसमें हम पानी डालेंगे तीन से चार चम्मच के लगभग और इसे पीस करके एकदम हमें इसका फाइन सा पेस्ट बना करके तैयार कर लेना है। और जो बैटर हम तैयार करेंगे उसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल इस तरीके से होनी चाहिए। अब हम क्या करेंगे कि लेंगे बचे हुए चावल। तो चावल यहाँ पर आप देख सकते हैं एक कटोरे के लगभग, यानी एक कप के बराबर आप चावल देख सकते हैं कि ये है। और इसे अब हम डालेंगे सेम मिक्सी की जार में और इसे हम अब पीस लेंगे। और यहाँ पर इस मिक्सी की जार में जो चावल है ना, आटा नहीं था तो उसे हमें दोबारा डालना पड़ा था बड़े वाले मिक्सी की जार में। तो यहाँ पर मैं आपको पहले ही बता दे रही हूँ कि चावल की क्वांटिटी अगर आपके पास ज़्यादा हो, बचा हुआ चावल ज़्यादा मात्रा में है, तो आप बड़े वाले मिक्सी जार का यूज कर सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर लेंगे बड़ी वाली मिक्सी का जार और ये सारी चीज़ें उसमें डाल करके थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए उसे पीस लेंगे और पीस करके इसका एकदम स्मूथ फाइन सा पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे। इसका जो हम बैटर बनाएँगे एकदम रनिंग बैटर नहीं रहेगा। इसकी कंसिस्टेंसी इस तरीके से होनी चाहिए कि जब हम हाथों से इसे कुछ शेप दें तो वो खूब बढ़िया बन करके तैयार हो जाए। बिल्कुल पकौड़ी जिस तरीके से हम बनाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से। तो ये देखिए चावल जो है खूब बढ़िया से पीस चुका है और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कितना बढ़िया है। थोड़ा ये गाढ़ा ही है। तो अब हम क्या करेंगे, एक बड़े बर्तन में इसे हम निकाल लेंगे और निकालने के बाद इसे अच्छी तरह से फेंट लेंगे। और इस नाश्ते को बनाने के लिए आप चाहें तो बिना लहसुन प्याज के भी बना सकते हैं या फिर इसमें डाल भी सकते हैं। ये पूरा चॉइस आपके ऊपर है। और ये नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी, कुरकुरा और चटपटा बन करके तैयार होता है। तो आप देख सकते हैं इस बैटर का कंसिस्टेंसी किस तरीके से तैयार हुआ है। तो अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। इसमें ज़्यादा मसाला नहीं पड़ते, बेसिक से ही मसाले पड़ते हैं।
तो सबसे पहले इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जीरा, हाफ़ टी स्पून इसमें हम डालेंगे मंगरेल अजवाइन, जिससे कि इस नाश्ते का टेस्ट और फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि पेस्ट में हमने पहले ही हरी मिर्च पीसी हुई है। थोड़ा सा इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर, जिससे कि नाश्ते का कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे बारीक कटी हुई कढ़ी पत्ते। यहाँ मैंने 10 से 15 कढ़ी पत्ते लिए हैं, जिसे बारीक कट करके इसमें डाला है। उसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे नमक। नमक यहाँ पर आपको टेस्ट के अकॉर्डिंग लेना है। तो ये जो मसाले हैं इतने ही इसमें पड़ेंगे और इसके अलावा इसमें कोई भी मसाले नहीं जाएँगे और ये नाश्ता बहुत ही चटपटा बन करके तैयार होता है। और यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू को अच्छी तरह से कद्दूकस करके, धो करके, निचोड़ के, सुखा करके इस तरीके से तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं कि जो कद्दूकस किया हुआ आलू है उसमें पानी बिल्कुल ही नहीं है। तो इसे ना हथेलियों से दबा करके अच्छी तरह से इसके पानी को निचोड़ लीजिए और बिल्कुल सूखा इसे बना लीजिए, ताकि जब आप इसे बैटर में डालें तो बैटर को ये गीला ना करे। अब इस कद्दूकस किए हुए आलू को हम बैटर में डाल देंगे और आलू डालने के बाद जब आप ये नाश्ता बनाएँगे तो ये नाश्ता बहुत ही क्रंची बन करके तैयार होता है। अब इसके ऊपर हम डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती को। उसके बाद इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। जो भी मसाले, नमक इसमें पड़े हैं, हमें अच्छी तरह से फेंट लेना है। इसमें कोई भी पानी, तेल वगैरह हमें ऐड नहीं करना और इस बैटर को गूंथते वक्त हमें एक ही डायरेक्शन में फेंटना है ताकि ये जो नाश्ता है एकदम फ्लफी बन करके तैयार हो। अब हम क्या करेंगे कि इसे इस तरीके से थोड़ा थोड़ा सेप बनाते हुए कढ़ाई में तेल में हम डाल देंगे, जिससे कि ये नाश्ता बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार होगा। तो चलिए अब नाश्ता को बनाना हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें तेल को एकदम अच्छे से गर्म कर लेना है और गैस का फ्लेम हम यहाँ पर मीडियम ही रखेंगे और इसकी थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी साइज़ की हम बढ़िया बनाते जाएँगे कढ़ाई में, जिससे कि ये बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार होता है। और इसे पकने में करीब दो से तीन मिनट ही समय लगता है और खूब सारी बढ़िया बन करके तैयार हो जाता है, खूब सारा ये नाश्ता बन जाता है। इन छोटी छोटी पकौड़ियों को आप ज़्यादा मात्रा में भी कढ़ाई में तल सकते हैं, क्योंकि अगर आप ज़्यादा भी डाल देते हैं ना तो ये आपस में बिल्कुल नहीं चिपकते और बिल्कुल नहीं फटते। एक से दो मिनट लगते हैं इसे पकने में और फिर इसे उलट पुलट कर आप अच्छी तरह से सेक लीजिए। तो आप देख सकते हैं कि मैंने कढ़ाई में कितनी सारी बड़ियाँ डाल दी है और ये छोटी छोटी पकौड़ियों का जो साइज़ है बहुत ही बढ़िया लगता है और ये बहुत ही क्रंची बन करके तैयार होता है और इसे चलाना भी बहुत आसान होता है, ये टूटता भी नहीं है। तो बिल्कुल इस तरीके से हमें तैयार कर लेना है और इसका कलर बहुत बढ़िया आ चुका है। अगर आप चाहें तो इसे निकाल सकते हैं।
ये बिल्कुल अच्छी तरह से पक करके तैयार है, लेकिन इसे थोड़ा आप और कुरकुरा बनाना चाहते हैं तो आप इसे आधे मिनट के लिए और थोड़ा सा तल लीजिए। तो ये जो नाश्ता है एकदम क्रंची और क्रिस्पी बन करके तैयार हो जाएगा। और अब ये बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुका है तो अब हम इसे निकाल लेंगे और आप इस नाश्ते का कलर देख सकते हैं कितना बढ़िया आया है। और ये नहीं है कि ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा ना तो थोड़ा सा ये सॉफ्ट हो जाएगा। ये खाने में कम से कम आधे एक घंटे के बाद भी ये बहुत ही क्रंची लगता है और टेस्टी लगता है। तो इसका कलर देखिए आप कितना बढ़िया आया है। तो चलिए अब इसे हम निकाल लेते हैं और जो बाकी बचा हुआ बैटर है उसे भी हम थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी साइज़ की पकौड़ी तल लेते हैं। और इसका आप कलर देख सकते हैं कितना बढ़िया आया है। तो बिल्कुल इसी तरीके से सारी पकौड़ियाँ हमें तल लेनी है और बहुत ही मज़ेदार नाश्ता ये बन करके तैयार होता है। तो अब जब कभी भी रात का चावल हो या फिर दोपहर का बचा हुआ चावल, उसे आप फेंके नहीं, शाम के समय में इस तरीके से Snacks बना करके आप चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है ये खाने में, बच्चों को तो पता भी नहीं चलता कि चावल से बना हुआ है या फिर दाल से, इतना टेस्टी है और कुरकुरा बन करके तैयार होता है। और सबसे अच्छी बात कि जो लोग लहसुन प्याज नहीं खाते वो भी इस नाश्ते को बना करके खा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया बन करके ये तैयार होती है और वो भी एकदम कम मसालों में। इसमें मसाले बहुत ही नाम मात्र के लगते हैं और ये नाश्ता बहुत ही बढ़िया बन जाता है। और इसे बनाना बहुत ही आसान है। जब भी चावल बच जाए तो उसे झटपट से आप इस तरीके से बना करके तैयार कर लीजिए। अगर आपके पास चने की दाल और चावल फूले हुए पहले से ना हो तो आप उसकी जगह पे एक से दो चम्मच के लगभग बेसन का भी यूज़ कर सकते हैं। बाकी कोई झंझट नहीं है इस नाश्ते को बनाने में, बहुत ही आसान है। तो इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। recipe और वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय, राधे राधे।